विश्वास की गोशना, मैं गोशना करता हूँ कि मैं विशेश, असदारन और अलोकिक हूँ, मैं गोशना करता हूँ कि मेरे पास वो कृपा है जिसके मुझे आज अविशक्ता है, मैं सामर्श, शक्ति और डिर संकल्प से भरा हुआ हूँ, कोई भी चुनोती मेरे सामने मेरे लिए बहुत अधिक नहीं होगा मैं हर वादाको पार करता हूं हर चुनोति को पार करता हूं और हर कटिनाई को पहले से बहतर तरीके से पार करता हूं यो मेरी घोशना है ेस शक्ति से मैं बिमारी को चंगा करता हूँ, कोडियों को शुद करता हूँ, मरे हुए को जिलाता, दुर्ष्टाओं को निकालता और प्रभु के लिए सामर्द के काम करता हूँ, मेरे या मेरे प्रियजनों के पास कोई बिमारी या रोग नहीं फटकने पाएगी, हम सरवचे यश्वर के पंखों के नीचे सुरक्षित और देविय रूप से सरक्षित है, हालेलुया, मेरे पास वह होगा जो मैं कहूंगा, येश्व के नाम में मैं मजबूत हूँ, मैं स्व मैं इश्वर का प्रिया हूँ, मैं इश्वर और मानव जाती का कृपा पात रहूँ, मैं वहीं बोलता हूँ जो मैं देखना चाता हूँ, न की जो मैं देखता हूँ, मैं एक अनमोल बीज हूँ, मैं अपने इश्वर के घर में अच्छी जमेन पर लगाया गया हूँ, मैं प्रभू के दरबार में ताड के पेड़ की तरह फलता फलता हूँ, मैं हर मौसम में प्रचुर मात्रा में फल उत्बन करता हूँ, मैं प्रभू में रस और हरे रंग से भरा हुआ हूँ, और बुड़ापे में भी में ताजा और फलता फलता रहूँगा, मेरा पता मुर जाता नहीं है और जो खुझ भी मैं करता हूँ वो येश्यू के नाम में समर्द होता है चीजे हमेशा मेरे लिए येश्यू के नाम में काम कर रही है मैं मसीहा येश्यू में हर आद्मितिक आशिरवात का प्राप्त करता हूँ मैं एक आत्मा हूँ मेरी आत्मा में एक अंतर्मन है मेरी आत्मा और मेरा अंतर्मन एक बहुतिक शरीर में रहते हैं मेरी आत्मा मेरे अंतर्मन को निर्देश देती है मेरा अंतर्मन सुनता है प्राप्त करता है और मेरे शरीर को निर्देश देती है और मेरा शरीर पालन करता येश्यू के नाम में मैं अपने शरीर से बोलता हूँ इश्वर का विनाशी जीवन मेरी जीवन में हमेशा स्पस्ट और व्यक्त होता है मैं अपने शरीर के हर विवरन के लिए जीवन बोलता हूँ मैं अपने मनोभाव से बात करता हूँ परिपुर्न बनो मसीहा के मनोभाव की तरह और मैं तुम्हें परमेश्वर के वच्चन से सरेकित होनी की आग्या देता हूँ, मैं अपने स्तायों और नस्व से जीवन बोलता हूँ, मैं अपने मास्पेशी और स्त्राही बंदन को ताकत बोलता हूँ, मैं अपने दिल से जीवन शक्ती बोलता हूँ, मैं अपने और उतकों से सामन्य वेंटिलेशन और परफिशन अनुपाद बनाये रखने के लिए बात करता हूँ। मैं अपनी किड्नी लीवर और अगनशाईयों को पुर्णता बोलता हूँ। मेरी कुन की हर कोशिका में जीवन है। मेरी हड़िया जोड और काटिले सरेखित मजबूत अडिड है। मेरे पूरे उपरे और नीचले अंग उतकुष रूप से कार्य करते हैं। मेरी आखे सपश्ट रूप से और पुरी तरह से देखती हैं। मेरे कान काम करते हैं बैतरीन। मेरी तवचा एक नवजा शीशू और इश्वर की सुन्दर्ता की तरह चिकनी स्वस्थ हैं। मेरे बालों के रूम कस गए हैं। मैं अपने बालों को सिर रहने की आग्या देता हूँ और जहां वृद्धी के अविश्यक्ता होती हैं। मैं अपने रूम में विकास छोड़ता हूँ। मेरे दात मसुड़े जब्रे की हड्या और तंत्रे का और रक्त की आपूर्थी सभी स्वस्थ मजबुत अपरिपुर्ण है। मेरे सबी हार्मोन और नियूरो कैमिकल ट्रांस्मीटर एक दुसरे के साथ पुर्ण समझाई में हैं और अपने कारियों को सामनियों रूप से निश्पादित कर रहे हैं। मेरा पाचन तंत्र निगले गए सभी खाद पदार्थों को पचाने अप्शोषित करने और आत्मसाथ करने में सक्षम है और चाया पची अप्शित उत्पाद नीमित रूप से उसरजित होते हैं। मैं खाने, तक्नीक, मीडिया, शितलता, गपशप, आलस, अधिकनी, सुस्तियों और बाद्यकारी, खरीदारी में सभी प्रकार के वस्नों, शराब, निकोटिन, ड्रिक्स, दिविया, धातुपान, अत्यदिक भोग को कैद करता हूं और मसीहा की आग्यकरिता में लेता हूं जैसे येश्वी वैसे ही मैं, ईश्वन ने जो कुछ भी बनाया है वो मेरे लिए जीवन और चंगाई है, इसले खात पदार्तो धूल जानवरों आदी अलर्जी का मुझे पर कोई अधिकार नहीं है, ईश्वन ने मुझे इन सारी चीज़ों पर अधिकार दिया है, मेरा प प्यार कोई चाहिती है, जिसके लिए इश्वन ने इसे कारिय करने के लिए बनाया है, और मैं मेरे शरी में किसी भी प्रकार की खराबी आधिक को येश्व के नाम पर मना करता हूँ, आमेन मेरा संपुर्ण मानव शरी रचना विज्ञान चया पच्छी और शरी क्रिया विज्ञार मसीह येशु में परिपुर्ण है महीमा हालेलुया आमेन पिता इश्वर मुझे प्यार करते है, मुझे पता है कि मैं जानता हूँ, पूत्र इश्वर मुझे प्यार करते है, मुझे पता है कि मैं जानता हूँ, आमेन